दिसको हम आपको सीधी तस्वीरे दिखा रहे हैं कुमारेटी रोड की जहाँ पर MMU गेट के समीब सड़क तलाब में तबदील हो चुकी है आप देख पा रहे हैंगी किस तरह जो यहाँ पर पानी यहाँ पर सड़क के बीचो बीच खड़ा हुआ है और वहाँ जो है सड़क के दूसरी तरफ से बचते बचाते यहाँ पर क्रॉस हो रहे हैं तो आपको सीधी तस्वीरे MMU आस्पिटल के समीब की जहाँ पर जो है सड़क पहली बारिश में ही नदी के रूप में तबदील हो चुकी है काफी पानी यहां पर सड़क के बीच में खड़ा हुआ है और जो वहाँ नए कारे हैं वह सड़क के एक साइड होकर यहां पर क्रॉस हो रही है और आप देख भारे है कि किस तरह जो पानी यहां पर काफी बड़ी मात्रम है यहां पर खड़ा हुआ है और यह पहली बारिश करें कि यहां पर इंटिछा गिया कि रही टार थुम data. वानों को तो पांची रहा है जो सड़क को तार लेह हो पानी की वजह कर लहाँ हो ऐगा है. तो आप देखा रहे हैं कि सड़क की से पानी just और जो सड़क तब्दील होते ही नज़र आ रही है. और दो पहिया वान चालक और दूसरे जो गाडिया हैं वो यहां पर पानी में देखें कि आप किस तरह मोर साइकिल निकर रहा है और अगरी कोई वेक्ति या इसमें गिर जाए दो पहिया वान चालक या कार भी सड़क बंद हो जाए पानी का भाव आप देखेंगी कितना पानी यहां पर खड़ा हुआ है तो कई न कई बड़ा यहां पर हाथसा भी हो सकता है और विबाग को चाहिए कि पानी की निकासी का कोई पुकता इंतजा में यहाँ पर किया जाए ताकि आम जंता को जो वान चालक है या और लोग है जो यहां से क्रॉस हो रहे हैं उन्हें दिकत प्रशानी ना उठानी पड़े। आप देख रहे हैं कि सडक के साइड से होके ही लोगों को गुजरना पड़ रहा है और मेरे हिसाब से जहां तक देखने को लग रहा है कि डेट से दो फूर तक पानी सडक के एक छोर पर यहां पर इकठा हुआ हुआ है और टायर भी आप देख पार है कि गाडियों के यहां प तो लेट पेरें पुर्ष मिपाँ रख दी आप फिर्ष मुद्टी विवाग और दी आप देख पा रहे हैं कि यह कुमारटी शुल्तानपूर रोड रटा व्यक्ती पेले ही जुते होल अगया है और व्यक्ती पूरा होसला करते हुए और बचाव तो कहीं न कहीं एक M.M.U. गेट के समीव जो सड़क है वो नदी और तलाब में तबदील हुई है और यहां पर भारी मातर में जो है यहां पर सड़क पाणी यहां पर खड़ा हो गया और कोई भी यहां पर जो पुक्ता इंतिजाम पाणी की निकासी का नहीं किया गया है और दो पाणी यहां पर और कारें यहां पर फस रही है वहीं जो पैल चलने वाले लोगों को है बहुत दिक्कत परशानी का सामना यहां पर करना पड़ रहा है विबाग को चाहिए कि पानी की निकासी का यहां पर पूरा इंतिजाम किया जाए ताकि लोगों को इस समस्या से न मिल सके अभी तो पहली बार